नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल onlinepathshala में। दोस्तों, हम इस सीरीज़ में डिस्कस कर रहे थे प्राचीन भारत के इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। इससे पहली वीडियोस में हम वन से लेकर के 150 तक के काफ़ी इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं, जो कि Ancient History से संबंधित थे। आज की वीडियो में भी हम इम्पॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और बहुत ही जल्दी ही कम समय में हम इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और आपका अधिक समय नहीं लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत महावीर द्वारा जैन धर्म में जोड़ा गया। तो भगवान महावीर के द्वारा कौन सा सिद्धांत जोड़ा गया? तो वो था ब्रह्मचर्य। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह बिल्कुल राइट है। अगला प्रश्न है, द्वितीय जैन संगति कहाँ आयोजित की गई? तो द्वितीय जैन संगति जो है वह बल्लभी में आयोजित की गई। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। तो यहाँ पर जैन धर्म के हम 24 तीर्थकरों की यहाँ पर बात कर रहे थे। तो यहाँ पर जैन धर्म में 24 तीर्थकर हुए हैं, जिसमें कि आपके सामने यहाँ पर पहला प्रभात देव, दूसरे अजीतनाथ जिनके यहाँ पर इनके चिन्ह भी हैं गज, और तीसरे संभवनाथ, चौथे अपवित्रनाथ। तो यहाँ पर हमने सब के सब जो 24 तीर्थकर थे उनको और उनसे संबंधित जो यहाँ पर उनके चिन्ह हैं उनको यहाँ पर लिखा है। तो आप इनको नोट कर सकते हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी आगे पूछे जा सकते हैं। तो अब बात करते हैं अगले प्रश्न में। तो अगला प्रश्न है, त्रिपिटक किस धर्म की पवित्र पुस्तक है? तो त्रिपिटक जो है हम जानते हैं यह जो है बौद्ध धर्म की जो है महत्वपूर्ण पुस्तक है। तो बौद्ध धर्म से रिलेटेड हमने एक वीडियो जो है आपके सामने प्रस्तुत किया है, जो कि बौद्ध धर्म के बारे में डिटेल जो है जानकारी आपको प्रोवाइड करवाएगा, जिसमें कि हमने इन, इनमें इसके बारे में आपको अच्छे से बताया है। तो यदि आपने वह वीडियो हमारे चैनल पर नहीं देखी है तो आप उसको देख सकते हैं। और त्रिपिटक की अगर बात की जाए तो यहाँ पर ये पाली भाषा में है, इसका अर्थ होता है तीन पिटारा, और वो तीन पिटारे क्या हैं? वो हैं महायान और थेरवाद और ब्रजयान, जबकि मूल सर्वास्तिवाद, ठीक है। और जो इसका ये जो है बौद्ध धर्म का प्राचीनतम ग्रंथ है, जिसमें भगवान महा जो है बुद्ध के उपदेश संग्रहित हैं और ये पाली भाषा में लिखा गया है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग में शामिल नहीं है? तो हमने हमारे वीडियो में अष्टांगिक मार्गों को भी डिस्कस किया है। तो जो भी अष्टांगिक मार्ग जो हैं उनमें सम्यक इच्छा नहीं है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट हो जाता है।
अगला प्रश्न है त्रिपिटक। त्रिपिटक किस भाषा में लिखा गया था? तो त्रिपिटक हमने बताया कि पाली भाषा में लिखा गया था। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। तो बुद्ध चरित के लेखक कौन थे? बुद्ध चरित के लेखक, तो बुद्ध चरित लिखा गया अश्वघोष के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, बुद्ध किस कुल के थे, उनका नाम क्या था? तो बुद्ध जो है शाक्य कुल के थे। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, सारनाथ में दिया गया बुद्ध का प्रथम उपदेश कहा जाता है, उसका नाम क्या है, उसको क्या कहा जाता है? तो उस, उसको कहा जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। तो इन सारे के सारे प्रश्नों को हमने एक वीडियो में, बौद्ध धर्म की वीडियो में अच्छे से डिस्कस किया है। नंद वंश के बाद मगध के पर जो है किस वंश ने शासन किया? तो नंद वंश के बाद शासन जो किया जाता है मगध पर, वो किया जाता है मौर्य वंश के द्वारा। मौर्य वंश का उदय होता है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे? तो मौर्य वंश के जो संस्थापक थे वो थे चंद्रगुप्त मौर्य। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही है। और जल्दी ही हम प्रयास करेंगे कि आपके लिए जो है अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से डिटेल में टॉपिक वाइज हम इन सभी वंशों से लेकर आपको यहाँ पे वीडियो प्रोवाइड कराएं। तो आप हमारे वीडियोस को लाइक करके हम हमको ज़रूर प्रोत्साहित कीजिएगा। अगला प्रश्न है, मौर्य इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत क्या है? तो मौर्य इतिहास का जो सबसे महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत जो मिलता है वह है अर्थशास्त्र। तो जो है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाता है, जो कि लिखा गया था आर्यभट्ट के द्वारा। अगला है, अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो अर्थशास्त्र के जो लेखक हैं वो हैं चाणक्य। तो शायद मैंने वहाँ पे गलत बोल दिया था, तो अर्थशास्त्र के लेखक हैं चाणक्य। अगला प्रश्न है, इंडिका पुस्तक किसने लिखी? तो इंडिका पुस्तक लिखी मेगस्थनीज ने। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, मुद्रा राक्षस पुस्तक किसने लिखी? तो मुद्रा राक्षस जो पुस्तक लिखी वो लिखी विशाख दत्त ने। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने डॉट डॉट की सहायता से धनानंद को गद्दी से उतार दिया था। तो चाणक्य के साथ मिलकर के और चाणक्य की हेल्प से ही काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी ये है। तो चाणक्य के हेल्प से जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है धनानंद को गद्दी से उतार फेंक दिया था और यहीं से जो है नंद वंश जो है समाप्त हो जाता है और मौर्य वंश का उदय होता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगला है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी राजदूत कौन था?
तो मेगस्थनीज जो था वो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में था, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेल्यूकस निकेटर को पराजित किसके द्वारा किया गया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने ही सेल्यूकस निकेटर को पराजित किया था, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी कौन हुआ? तो बिंदुसार जो है वह चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी हुआ, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी, कौन सी थी? तो ये थी पाटलिपुत्र, तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, बिंदुसार के बाद मौर्य साम्राज्य पर किसने शासन किया? बिंदुसार के बाद सम्राट अशोक हुए, जिन्होंने कि मौर्य सम्राट साम्राज्य पर शासन किया, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही है। अगला है, अशोक ने जो कलिंग का युद्ध था वह कब लड़ा? तो अशोक ने कलिंग का युद्ध लड़ा 261 ईसा पूर्व, और जो है कहा जाता है कि उसके बाद जो है वहाँ पर बहुत सारा जो जनधन की हानि को देखते हुए जो है अशोक ने उसके बाद जो है अपने युद्धों को त्याग दिया था और बौद्ध धर्म को अपना दिया था। अगला प्रश्न है, चाणक्य ने के नाम से भी जाना जाता है किसको? तो चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है किसको? कौटिल्य को। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट है, यानी कि चाणक्य का दूसरा नाम कौटिल्य भी है। अगला है, निम्नलिखित में से किस राजा को देवानामा प्रियदासी के नाम से जाना जाता है? तो चंद्रगुप्त मौर्य को ही जाना जाता है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही है। अगला है, अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है? तो जो अशोक का जो आठ जो है यहाँ पर तेरहवां शिलालेख है, तेरहवां जो शिलालेख है तो इसमें वर्णन मिलता है कलिंग युद्ध का, जो कालसी में है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के किन ऐतिहासिक व्यक्तियों को विष्णुगुप्त के नाम से जाना जाता है? कौन से व्यक्ति थे, व्यक्तित्व को सॉरी विष्णुगुप्त के नाम से जाना जाता है? तो चाणक्य को विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। अगला प्रश्न है, बिंदुसार का पुत्र कौन था? तो बिंदुसार का सॉरी बिंदुसार किसका पुत्र था? तो बिंदुसार जो है चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था और यही इनका उत्तराधिकारी बाद में बना।
अगला प्रश्न है, कल्पसूत्र पुस्तक के लेखक कौन थे? तो कल्पसूत्र जो पुस्तक लिखी है वो लिखी है भद्रबाहु ने। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, मिलिंद पन्हो एक बौद्ध ग्रंथ है जो राजा मिलिंद और बौद्ध संत डॉट डॉट के बीच संवाद के रूप में है, यानी कि इन दोनों के बीच में संवाद हुआ और उसके बाद जो है ये बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हो लिखा गया। तो ये कौन थे? तो नागसेन, नागसेन और जो है राजा मिलिंद के द्वारा जो संवाद हुआ तो उसी को बौद्ध ग्रंथ के रूप में मिलिंद पन्हो के रूप में संकलित किया गया। तो ऑप्शन नंबर जो ए है नागसेन राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गौतम बुद्ध का समकालीन है? तो गौतम बुद्ध के समकालीन है वर्धमान महावीर। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। और आज का अंतिम प्रश्न है, चतुर्थ बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की? तो चतुर्थ बौद्ध संगीति की अध्यक्षता करने वाले थे वसुमित्र। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम थर्टी क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं जो कि यहाँ पर बौद्ध धर्म, जैन धर्म और मौर्य साम्राज्य से संबंधित थे। तो इसी प्रकार हम आपके लिए प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित और भी महत्वपूर्ण जो है क्वेश्चंस को लेकर आएंगे। यदि आपको हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और आप सुझाव दे सकते हैं हमको कमेंट में कि हमसे कहाँ पर क्या गलती हो रही है। और साथ में यदि आपको यहाँ पर इस तरह की और वीडियोस चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.